इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। Agneepath Scheme के खिलाफ कल Bihar बंद में जो प्रदर्शन चल रहा है, वापस लेने की मांग चल रही है, उसके चलते Bihar बंद का ऐलान किया गया है। सेना की भर्ती को लेकर बंद बुलाया गया है। RJD ने इसका समर्थन किया है। जो वहां पर सबसे प्रमुख विपक्षी दल है लालू प्रसाद यादव की RJD, उसने भी छात्रों के इस Bihar बंद का समर्थन किया है। सीधे आपको लिए चलता हूं दानापुर, जहां की तस्वीरें आपको पहले दिखाई थी। लगातार वहां पर आग लग रही है। हिंसा का आज काफी बड़ा एक पूरा वहां पर हिंसा हुई। मेरे सहयोगी साकेत इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। साकेत, Bihar बंद का कल ऐलान है, अब इसमें राजनीतिक पार्टियां भी कूद पड़ी हैं। इससे कहीं ना कहीं आग बुझने के का, की जगह और भड़कने का अंदेशा जरूर होगा।
देखिए, बिल्कुल आज का भी जो आंदोलन रहा है अंकित, वो पूरी तरह से उसके पीछे बैकअप राजनीतिक पार्टियों का रहा है, क्योंकि हमने अलग-अलग जिलों में Bihar के वहां की तस्वीरें देखी कि किस तरह से राजनीतिक पार्टियां खुलकर इसमें सामने आई थी, चाहे वो सीपीआई एमएल की बात करें, RJD के बात की बात करें, ये तमाम पार्टियों ने उसको समर्थन दिया था। और वही तस्वीर कल भी दिखने वाली है, क्योंकि Bihar बंद को बुलाया गया है। और यहाँ पर देखिए, अभी हम दानापुर स्टेशन पर मौजूद है। अभी यहाँ पे पहली ट्रेन ये आई है, सुबह से समझिए ये पहली ट्रेन है जो इस स्टेशन से होकर गुजर रही है, जबकि इस ट्रेन के पीछे का जो हिस्सा है वहां पर अभी भी एक ट्रेन में आग लगी हुई है, उसे बुझाने की कोशिश हो रही है, उसका धुआं भी आपको दिख रहा होगा। लेकिन ये सुबह के बाद ये पहली ट्रेन है। आप समझिए कि पूरा दिन कैसे बीता है। पैसेंजर्स जो है वो आप देखिए कैसे जो स्टेशन है उसके उस पर पैसेंजर्स वेटिंग में है लंबे समय से। ये लोग सुबह से ही यहाँ पर जिस तरह के हालात रहे हैं उसके बाद इन लोगों की ट्रेन थी। आप लोग कब से हैं यहाँ?
सुबह से खड़े हैं सर जी।
सुबह से खड़े हैं?
हाँ बिल्कुल, ये मा, मालदा टाउन में जब से आग लगी सुबह से मैं छः बजे से मतलब यहाँ पे खड़े हैं।
अच्छा, तो सुबह से कोई ट्रेन नहीं आई? आप लोग कहाँ जाना था, कहाँ आपको?
बिल्कुल कोई ट्रेन दिल्ली जाना है सर जी।
अच्छा,
और अभी तक कोई मतलब ये सूचना नहीं मिली अभी, मतलब जाना है या
हाँ
नहीं किया।
मतलब मतलब
हमें नागपुर जाना था, गाड़ी भी कैंसिल हो गया। दस बजे आए हैं, भूखल प्यासल बैठल है।
देखिए, बिल्कुल इसकी जवाबदेही कौन लेगा? जो आम लोग परेशान हो रहे हैं, जो सुबह से यहाँ पर बैठे हुए हैं, कि, किसी को दिल्ली जाना है, किसी को नागपुर जाना है, देश के अलग-अलग हिस्सों में इन्हें जाना है और उन, उनको जो परेशानी हो रही है, क्या ये राजनीतिक पार्टियां जो इस जो आंदोलन चल रहा है इसको जो समर्थन दे रही है, क्या वो इनकी जिम्मेदारी लेंगे?
जी। हाँ।
क्या वो कहेंगे इनसे कि उन्होंने क्यों समर्थन दिया इस बंद का?
बिल्कुल सही बात है, लोगों को परेशानी हो रही है और हिंसा का रास्ता नहीं अपनाया जा सकता अपनी मांग पूरी कराने के लिए।
ये अपने आप में बड़ा सवाल है।
लेकिन इसमें साथ ही साथ सरकार को भी सोचना होगा कि आप ये जो पूरी स्कीम लेकर आए हैं, जिनके लिए लेकर आए हैं, उनसे क्या पूरी तरीके से राय मशवरा किया गया था। फटाफट साकेत, आप संक्षेप में जानकारी चाहता हूं। आ, सुनने में यह आ रहा है कि पटना रेलवे स्टेशन पर काफी खासी भीड़ है, क्योंकि सारा प्रेशर जो है वो पटना रेलवे स्टेशन के ऊपर है। दानापुर और आसपास के सारे जिलों के जो रेलवे स्टेशन है वहां पर जो आगजनी हुई उसके बाद।
देखिए, बिल्कुल सुबह से ही ट्रेनें नहीं चल रही है और ये जो रूट है खास करके दानापुर होते हुए जो गुजरती है, ये मेन लाइन है जो हावड़ा से दिल्ली तक का ये मेन लाइन है और सभी ट्रेनें इधर से ही गुजरती है। जिसी, जिस ट्रेन को उत्तर भारत से दिल्ली के तरफ जाना है या दूसरे हिस्से में जाना है देश के, वो इधर से ही उन्हें गुजरना होगा।
जी।
देखिए, एक ट्रेन यहाँ पर गुजर रही है और ट्रेन खचाखच भरी हुई है। जो भी वेटिंग में यात्री थे वो इसमें चढ़े हैं, लेकिन इन्हें अभी भी डर है कि आगे क्या स्थिति होगी वो नहीं समझ रहे हैं, क्योंकि इस पूरे रूट पर अलग अलग जगहों पर पटना के बाद दानापुर, दानापुर से आगे आप जाएंगे तो आरा हो गया, बिहिया हो गया, बक्सर, तमाम जगहों पर जो छात्र हैं वो आंदोलन कर रहे हैं और ट्रेनों को वो सबसे ज्यादा निशाना बना रहे हैं।
हम्म। ठीक है।
तो ऐसे में इन्हें इस चीज का भी डर है कि आगे क्या स्थिति बनेगी वो कोई नहीं।
अपना गुस्सा जो है सरकार के खिलाफ जो गुस्सा है वो पुलिस पर और रेलवे पर इस समय एक के बाद एक दिखाई पड़ रहा है। लेकिन जैसे कि हम बार बार कह रहे हैं, हिंसा का रास्ते से अपनी बात नहीं मनवाई जा सकती। इस देश में आपको कम से कम बात करनी है, शांतिपूर्वक अपना प्रदर्शन करना है, उसी से एक सरकार की तरफ आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं।